पार प्लस के धमा के दा सीरिल गूम में किसी की प्यार मेंने लोगों का दिल जितने में कोई कसर नहीं छोड़ी है शो इन दिनों टी आर पे लिस्ट में भी नंबर वन पर आने की कोशिश कर रहा है हाली में गुम है किसी के प्यार में दिखाया गया था कि विराट सवी को सई से चीन लेता है और उसे अपने साथ चवान निवास लेकर चला जाता है वहीं सई जेल में अपनी बेटी के लिए तडपती है लेकिन हाली में शोर से जोड़ी कुछ तस्वीरों और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है जिसमें सई सवी के साथ नजर आई पूरा चवान परिवार भी सई और सवी के सामने मौजूद दिखाई दिया इरियल गुम में किसी के प्यार में आगे दिखा जाएगा कि सवी जेल से फरार होकर चवान निवास पहुच आएगी वहाँ वो अपनी बेटी को गार्डन में खेलता होगा देखकर बहर खुश होगी गुम है किसी के प्यार में की वाइरल फोटोस को देखकर कहां जा सकता है कि सवी से मिलते ही सवी के आसू निकल पड़ेंगे वो अपनी बेटी से गले लगा लेगी और खूब रोईगी वहीं सवी भी अपनी आई को देखकर खुश होगी सवी से मिलकर सवी काफी खुश होती है लेकिन वो अपनी आई से सवाल करना नहीं भूलती वो सवी से पूछेगी कि इतनी देर से उसने एक भी बार बात करने की कोशिश क्यों नहीं की सवी पूछती है कि वो अपनी बेटी से दूर क्यों रहें इस बात पर सही कुछ भी कहनने के लायक नहीं होती है सही जेल से फरार होती है ऐसे में उसे पकड़ने के लिए पुलिस पीछे-पीछे पहुच जाती है हाला कि विराट उन्हें कोई भी एक्शन लेने से मना कर देता है क्योंकि वो नहीं चाता है कि उसकी बेटी के सामने किसी भी तरह का कोई ड्रामा हो आईशा सिंग आनी गुम है किसी के प्यार में कि सही की वाइरल फोटोस के मताबिक विराट दोनों मा बेटी के बीच आने की कोशिस करेगा लेकिन सही उसे वहीं रोग देगी फोटो में सही के तेवर देखकर माना जारा है कि वो जम कर विराट को अपने पती को खरी खोटी भी सुनेगी सही अपनी बेटी से मिलने के बाद उसे वापस अपने साथ ली जाएगी वहीं विराट चाहकर भी इस बार कुछ नहीं कर पाएगा वो खड़े खड़े सही और सही को देखता रहे जाएगा गुम में किसी की प्यार में दिखाया जाएगा कि सही और सही को साथ देकर पत्र लेका भावु को जाएगी वो सही को अधर्ट समझेगी हाला कि पिछले एपिसोड में सवी और विराट को साथ देख पत्र लेका थोड़ी परेशान हो जाती है फिलाल आपकी क्या रहा है इस खबर के बारे में हमें कमेंस में ज़रूर बताइए साथ अगर आप नए होता हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे